तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
Can you accelerate a car on a frictionless horizontal road by pulling more petrol in the engine? देखो पेट्रोल ज्यादा, जब इंजन में ज्यादा पेट्रोल जाता है ना तो क्या होता है, है ना, तो क्या होता है, सीसी बोलते हैं ना, ज्यादा सीसी वाली गाड़ियां होती है, थाउजेंड सीसी, ये सीसी, वो सीसी, मतलब एक साइकिल में वो उतना ज्यादा पेट्रोल बर्न कर सकती है ना, तो उतना ज्यादा टॉर्क होता है। मोर पेट्रोल का मतलब है मोर टॉर्क, और टॉर्क पहिए घुमाता है। कॉन्सेप्ट तुम्हें यह समझ में आना चाहिए, पेट्रोल ज्यादा जाने से टॉर्क ज्यादा आएगा, टॉर्क ज्यादा आएगा मतलब पहिया तुम्हारा ज्यादा घूमेगा, है ना, पहिया तुम्हारा ज्यादा घूमेगा। तो पहिया बहुत स्पीड में घूम रहा है, पर पहिया घूमने से गाड़ी आगे नहीं बढ़ती, मतलब सिर्फ पहिया घूमने से गाड़ी आगे नहीं बढ़ती, है ना। हाँ, जो आगे बढ़ाता है वो फ्रिक्शन बढ़ाता है। अगर फ्रिक्शन नहीं है तो तुम अगर ज्यादा ज्यादा डालते जाओगे, मतलब ज्यादा उसको गैस को दबाते जाओगे, है ना, है ना, एक्सेलरेटर दबाते जाओगे, तो पहिया तेज घूमता जाएगा पर वो आगे नहीं बढ़ेगा ना। ऐसा हो जाता है ना जब हमारी कार या बाइक वगैरह रेत पे चली जाती है ना, या फिर कीचड़ में चली जाती है, तो हम, हम एक्सेलरेटर देते हैं तो पहिया घूमता है पर आगे नहीं बढ़ती ना। तो ज्यादा पेट्रोल डालने से ज्यादा टॉर्क आएगा ना, गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। फ्रिक्शनलेस सरफेस पे गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी, गाड़ी को आगे बढ़ाता है फ्रिक्शन। अगर फ्रिक्शन होगा तो आगे बढ़ेगी गाड़ी, वरना नहीं बढ़ेगी। और इसको भी आगे बढ़ाता है स्टैटिक फ्रिक्शन। चलो, तो can you stop a car, अब मान लो तुम्हारी गाड़ी चल रही है ना, car going on a frictionless horizontal road by applying brakes, नहीं, अगेन मान लो अगर तुम्हारी गाड़ी चल रही है तो जब तुम ब्रेक लगाते हो तो वो क्या करता है, टॉर्क देता है अपोजिट डायरेक्शन में, तुम पहिए को घूमने से रोकते हो। आसान तरीका है, साइकिल के ब्रेक सभी ने देखे ना, एक ड्रम होता है जो टच करता है उसको ना, तो वो क्या करता है, वो साइकिल के पहिए को घूमने से रोक देगा। अब मान लो बरसात हो रही है, गीली रोड है, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट कम हो गया, तुमने ब्रेक लगा दिए शार्प, तो पहिया तो घूमने से रुक गया, पर फ्रिक्शन नहीं है उसको रोकने वाला, वो रुकेगा नहीं, गाड़ी का, तुम्हारी साइकिल का पहिया रुक जाएगा पर साइकिल आगे चलती रहेगी, स्लिप करती रहेगी ना। हाँ, इसलिए जब तुम आइस वगैरह पे गाड़ी चलाते हो तो बहुत संभल के चला, चलानी होती है, वहां पे टर्न भी बहुत मुश्किल से होता है ना, क्योंकि फ्रिक्शन नहीं होता तो बड़ी दिक्कत होती है।